Sudhir sir official YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। इस सीरीज में हम लोग क्या कर रहे हैं, Pinnacle की पॉपुलर बुक 6800 प्लस TCS MCQ की 5th edition जो है लेटेस्ट एडिशन, इस एडिशन की मैं क्या करा रहा हूं, वीडियो सॉल्यूशन करा रहा हूं। इस बुक के हर एक टॉपिक के हर एक क्वेश्चंस का मैं वीडियो सॉल्यूशन करा रहा हूं। जैसे नंबर सिस्टम टॉपिक ऑलरेडी इस बुक में टोटल 277 क्वेश्चन है और ये सारे के सारे क्वेश्चंस टॉप एक एक सीक्वेंस वाइज मैंने वीडियो सॉल्यूशन पूरी तरह से ये फिनिश करा दिया हूं। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप क्या कर सकते हो, अपने यूट्यूब चैनल को ओपन करो। ओपन करने के बाद वहां पे टाइप कर लो, सर्च कर लो Sudhir Sir Official और जाकर के प्लेलिस्ट चेक कर लो, तो आपको प्लेलिस्ट बनी होगी इस बुक का, वहां से आप सीक्वेंस वाइज नंबर सिस्टम देख सकते हो। सेकेंड, आपको LCM and HCF topic हमारा कंटिन्यू गोइंग ऑन चल रहा है, जिसमें से हमने 1 से लेकर के 72 क्वेश्चन तक ऑलरेडी फिनिश कर चुका हूं। इस बुक में टोटल 125 क्वेश्चन है। 125 क्वेश्चंस भी आपको बहुत जल्द फिनिश होगा, यानी आज की क्लास और नेक्स्ट क्लास में दो क्लास में आपका फिनिश हो जाएगा या तीन क्लास में फिनिश हो जाएगा। दूसरी बात, मैं चाहता हूं कि इस बुक को जितना जल्दी से जल्दी कंप्लीट करा सकूं, तो आपकी ऑनेस्टी से तीन काम करो, मैं इस बुक को बहुत जल्द फिनिश कराने वाला हूं। पहला, पसंद आता है वीडियो तो हर जगह शेयर कर दो। शेयर करने से क्या होगा, टीचर और स्टूडेंट्स का म्यूचुअल रिलेशन है, आपको बेनिफिट ये होगा कि मैं नंबर ऑफ वीडियो बढ़ा दूंगा तो आपका ये बुक जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। दूसरा मेरा बेनिफिट क्या होगा कि बहुत सारे लोग जितने ज्यादा देखने वाले होंगे उनको ये पता चलेगा कि मैथ को किस तरह से स्मार्ट अप्रोच के साथ, लॉजिकल अप्रोच के साथ क्वेश्चन को एग्जाम में कम टाइम में कैसे किया जा सकता है। क्योंकि मेरा जो सॉल्यूशन है वो बुक के सॉल्यूशन से टोटली डिफरेंट है, क्योंकि जिस तरह से मैं आपको समझा रहा हूं कि एग्जाम में किस तरह से करना है वो चीजें आपको सीखने को मिलेगी। सेकेंड, आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दिया करो। लाइक करने से क्या होगा, ये पता चलता है कितने लोगों को ये सेशन पसंद आ रहा है। और थर्ड, कमेंट्स जरूर किया करो। कमेंट्स करने से ये पता चलेगा, कमेंट्स क्या करो, क्योंकि हर एक वीडियो में आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा, चाहे आप कहीं से भी पढ़े हो, एक्स वाई जेड टीचर किसी से भी पढ़े हो, तो आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो चलिए देर नहीं करते हुए, टाइम पास नहीं करेंगे, डायरेक्टली क्वेश्चन पे आएंगे। LCM और HCF टॉपिक से हमारा 125 क्वेश्चन है, अभी तक हमारे हमने कंप्लीट कर लिया 1 टू लेके 72 क्वेश्चन तक। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 73 पे, टाइम पास नहीं करके। चलिए क्वेश्चन नंबर 73 आते हैं। 73 देखिए क्या दिया गया है question, what is the ratio between HCF and LCM of the given number whose LCM is 48 and product of two number is 384। हमें बताना है HCF और LCM का रेशियो। हमारे पास दो LCM दिया गया 48 और प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर दिया गया है। आप जानते हो LCM into HCF is equal to क्या होता है, first, first number into second number. अब देखो ध्यान से यहां पे समझना बात को, LCM हमारे पास है 48, HCF नहीं पता है H, product of two number कितना है 384। अब ये कितनी बार में जाएगा, 8 टाइम्स में दिख रहा है, आठ अठाई चौसठ, आठ चौके बत्तीस, छह अड़तीस, यानी 8 टाइम्स में चला गया, यानी ये हो गया 8 और LCM क्वेश्चन में दिया गया था 48, रेशियो कितना हो गया वन is to six. कौन सा आंसर देखो, Option number B correct answer. CGL एक बारह दो हज़ार बाईस को सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था। चलिए move to the next. Next में देखो, what is the largest common divisor. Largest common divisor का मतलब क्या होता है? HCF बताना है। आगे ऑफ द नंबर इतना इतना इतना। देखो ध्यान से, अगर आपको जब भी ऐसे क्वेश्चन में आ जाए HCF तो हम क्या लेते हैं, पहले डिफरेंस ऑफ डिफरेंस लेते हैं। आठ में से छह जाएगा दो, छह में से दो जाएगा चार, और बाईस में से दस जाएगा तो बारह, ये हो गया। दूसरा देखो ध्यान से, इन दोनों का डिफरेंस लो, दस में से आठ जाएगा दो, ये बचा बारह में से छह जाएगा छह, यहां पे बचा तीन, तीन में से दो जाएगा एक, इतना ही हुआ। अब देखो ध्यान से, पहली बात HCF मतलब होता है क्या, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर एक ऐसा फैक्ट, एक ऐसा इन दोनों से बड़ा से बड़ा नंबर जो इन दोनों को डिवाइड कर दे। तो ध्यान से देखो, क्या 108 इन सभी में सबसे बड़ा कौन है, 108। क्या 108 162 को डिवाइड कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, तो ये इसका HCF होगा ही नहीं। आगे बढ़ो, देखो ध्यान से, अब इन तीनों में बड़ा कौन है, 81। 81 से तो ये डिवाइड हो जाएगा, क्यों? क्योंकि 81 इंटू टू होता है ना 162। क्या ये 81 से डिवाइड होगा? तो देखो ध्यान से, 81 से डिवाइड हो पाएगा क्या? तो मेरे को नहीं लग रहा है 81 से डिवाइड हो, क्योंकि 81 से 81 टाइम्स में, 1 टाइम्स में 81 यानी 3, ये बचा 4 और 2। अब कितनी बार में डिवाइड होगा? पांच बार में नहीं हो पाएगा, यानी 81 से डिवाइड नहीं हो सकता, तो ये HCF नहीं हो सकता, क्योंकि एक ऐसा बड़ा से बड़ा नंबर चाहिए जो इन दोनों को डिवाइड कर सके, वही होता है HCF। अब आ जाओ 54, देखो 54 तो देख लेते हैं, ये होता है 54। देखो ध्यान से, 54 इंटू थ्री हो गया, डेफिनेटली दिख रहा है कि ये है। इसको 54 इंटू कुछ में ब्रेक कर सकते हैं। देखो ध्यान से, अगर मैं इसको दो बार में करूं, 54 इंटू टू वन जीरो एट होगा। अब ये कितना बचा, 6 और 1 2, अभी तीन बार में ये किया था 132, यानी ये हमारा आ गया, ये हमारे पास आ गया कि हाँ जी 54 इंटू इतना लिख सकते हैं, यानी ओहो, यानी कि हमारा ये 54 कॉमन हो गया, यानी आंसर कौन सा हो गया, ये आगे चेक करने की जरूरत नहीं थी। इस तरह से हम आसानी से कर लोगे, अदरवाइज आप इसी में घुसते रह जाओगे, कोई फायदा है नहीं। चलिए next, what will be the least number, which least number हमें चाहिए। आगे बढ़ते हैं, which when double will be the exactly divisible by इतना इतना इतना। देखो ध्यान से, पहले मैं इसका कॉन्सेप्ट बता देता हूं, फिर आपको आएंगे स्मार्ट अप्रोच के साथ, क्योंकि स्मार्ट अप्रोच ही आपको एग्जाम में करना है। पहले देखो लिस्ट नंबर मान लेता हूं छोटा से छोटा एक्स है, उसका हम क्या कर रहे हैं डबल, डबल करने के बाद जो नंबर आएगा, ये कहा गया है, ये जो आएगा ये एग्जैक्टली 15 18 25 और 32 से क्या होगा, डिवाइड होना चाहिए। तो पहले हम इसका LCM लेते हैं, 15 18 25 और 32 का जब हम LCM लेंगे तो ये नंबर आ जाएगा, और ये आ जाएगा तो टू एक्स इक्वल टू इतना लिख देंगे तो एक्स मिल जाएगा, यानी हमें लिस्ट नंबर मिल जाएगा। चलो ध्यान से देखो, अब LCM निकालने में बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आती है, वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी अगर आप सेशन देखोगे तो बार बार। देखो ध्यान से, सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? 32, तो 32 को पकड़ लो, यानी LCM में 32 हो गया। 25 क्या 32 को डिवाइड करेगा? कुछ भी कॉमन नहीं है, नहीं है, तो LCM में भी 25 होगा। हाँ जी, आगे बढ़ो। 18, देखो 18 का मतलब क्या है? टू इंटू नाइन, दो ऑलरेडी 32 में है तो इसका काम हो गया खत्म, 9 लिख दो। हाँ जी, अब देखो ध्यान से 15 है, 15 को लिख सकता हूं थ्री इंटू पांच, देखो 5 यहां पे ऑलरेडी है, 3 9 में ऑलरेडी है, यानी खत्म हो गया काम, यानी यही LCM आ गया। अब देखो ध्यान से LCM आ गया। अब बहुत सारे लोग इसको मल्टीप्लाई करके हम LCM निकालेंगे, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, देखो ध्यान से यहां पे भी मल्टीप्लाई करने में टाइम वेस्ट करते हैं। मैं एक बेसिक सा चीज बताऊंगा और आप आसानी से कर लोगे। देखो ध्यान से हंड्रेड बाई फोर आप जानते हो कितना होता है, 25, तो इस 25 को लिख सकता हूं हंड्रेड बाई फोर। देखो 4 से 8 कैंसिल, आठ नवा बहत्तर और डबल जीरो, आगे हमारा LCM 7200। क्या हमारा LCM आ गया? क्या ये आप यहां पे मल्टीप्लाई कर रहे थे, आप खुद से करते, क्या ये आप सोच रहे थे? जानते सभी लोग हैं, देखो ये जानते सभी लोग हैं, लेकिन अप्लाई नहीं कर पाते हैं। देखो हमने अप्लाई किया और ये कितना आ गया 7200, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, 2 से काट लो 3600। देखो कौन सा आंसर आ गया, option number A is the right answer. तो हमारा काम हो गया आसानी से। अब देखो ध्यान से, इसको हटाते हैं, अब आते हैं हम, ये हमारा कॉन्सेप्चुअल अप्रोच था, अब हम आते हैं स्मार्ट अप्रोच। स्मार्ट अप्रोच से क्या होगा, देखो ध्यान से, पहली बात लिस्ट नंबर हमारे पास यही चारों ऑप्शन में है। सबसे पहले लिस्ट नंबर कौन सा है, देखो इन सभी चारों में सबसे छोटा ये, इसका हम डबल करें, डबल करेंगे तो कितना होगा 6400, और वो किससे डिवाइड होना चाहिए, इन तीनों से होना चाहिए, यानी 9 से तो डिवाइड होना चाहिए पहले, क्योंकि 9 18 में 9 आता है, क्या 6 4 10 9 से डिवाइड हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो ये काम खत्म। अब लिस्ट नंबर कौन सा है, ये 36, क्योंकि इन तीनों में अब लिस्ट कौन सा है 36, इसका डबल करोगे यानी कितना हो गया 7200। क्या ये 9 से डिवाइड हो रहा है, हाँ 7 2 9, 9 से हो रहा है, 9 से हो रहा है, 9 इंटू टू, दो से तो ऑलरेडी हो रहा है, लास्ट का डिजिट जो जीरो है, आगे खत्म करो यहाँ पे। 25 से डिवाइड होने के लिए लास्ट का दो, लास्ट का डिजिट, लास्ट का 2 डिजिट 25 से होना चाहिए या डबल जीरो होना चाहिए, ये भी काम हो गया खत्म। अब 32 का मतलब कितना होता है, 2 पे पावर 5, 32, 32 से डिवाइड होगा कि नहीं होगा, तो देखो ध्यान से 32 से डिवाइड होगा कि नहीं होगा, तो मैं अगर बात करूं 32 दूनी होता है 64, देखो ध्यान से 32 दूनी होता है 64, कितना हो गया 8 1 0, और 32 कितना बार में, 5 बार में, नहीं रुको, 32 दूनी 64, 8 हो गया, अच्छा ये रुको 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 क्या हो गया, 8 ये कैंसिल हो गया, रुको बत्तीस दूनी चौसठ, ये हो गया आठ जीरो, बत्तीस दूनी चौसठ यानी कितना हो गया सिक्स वन जीरो, बत्तीस पांच है एक सौ साठ, यानी ये थर्टी टू से डिवाइड होगा। और पंद्रह से ऑलरेडी हो रहा है, क्यों? पंद्रह से तीन और पांच चाहिए ना, तीन और पांच। अब देखो ध्यान से, पांच से ऑलरेडी हो रहा है क्योंकि लास्ट का दो डिजिट, लास्ट का डिजिट जीरो है, और तीन का मतलब क्या होता है, अगर जो नंबर नाइन से होगा तो नाइन का ही एक फैक्टर तीन है तो तीन से होगा ही होगा, यानी यही आंसर आ जाएगा। आगे हमें चेक करने की जरूरत नहीं थी। देखो सीजीएल दो बारह दो हजार बाईस को पूछा गया था, स्मार्ट अप्रोच से भी आप आसानी से क्वेश्चन कर सकते हो। अब इसके लिए आपको डिजिबिलिटी रूल, डिजिबिलिटी रूल फास्ट आना चाहिए, फास्ट करने आना चाहिए, जो मैं आपको सिखा रहा हूं। चलिए next, HCF of two number, देखो ध्यान से, HCF two zero four zero three nine one, इसका हमें HCF बताना है। अब देखो ध्यान से, HCF का फॉर HCF का डेफिनेशन क्या होता है, एक बड़ा से बड़ा नंबर इन जो दोनों को डिवाइड कर दे, यही होता है। दूसरी बात, मैंने आपको कई बार बोला हूं कि आपको वन से लेकर के थर्टी तक आपको टेबल फिंगर टिप्स पे होना चाहिए। और क्या होना चाहिए, thirty one, thirty six, thirty seven, forty five, seventy three, इतना टेबल जो है इसका फिंगर टिप्स पे होना चाहिए। अगर ये आपके पास है तो आप बहुत सारे क्वेश्चन को इजीली कर लोगे। जैसे देखो ध्यान से, ये मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दिया कि इसकी बार बार जरूरत पड़ती है। 36 की टेबल की मेंसुरेशन में जरूरत पड़ती है, डीआई में जरूरत पड़ती है, 45 की जरूरत पड़ती है, 73 का सिंपल इंटरेस्ट में जरूरत पड़ता है। और कई बार मैंने यहाँ पे दिखाया हूं कि आपको LCM HCF में भी जरूरत पड़ी थी, अगर आपने स्टार्टिंग से सेशन देखा होगा तो। दूसरी बात देखो ध्यान से, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर चाहिए, बड़ा से बड़ा, जो इन दोनों को डिवाइड कर दे वही होता है HCF का डेफिनेशन। देखो सबसे बड़ा नंबर कौन है, 21। क्या 21 से ये डिवाइड होगा? 21 का टेबल 21 से कहीं 21 नहीं, नहीं डिवाइड हो पाएगा, खत्म कर लो। अब हाईएस्ट कौन है इन तीनों में, 18। 18 से ये डिवाइड होगा, 18 दूनी 36, 31 कभी भी 18 से डिवाइड नहीं होगा, खत्म हो गया। अब इन दोनों में बड़ा कौन है, 17। 17 से चेक कर लो, 17 दूनी 34, 17 तिया इक्यावन, ये डिवाइड हो रहा है 17 से। क्या ये 17 से डिवाइड हो रहा है? देखो ना, 17 इकाई 17, 34 बचा 17 दूनी 34, यानी ये भी डिवाइड हो रहा है, तो यही HCF होगा, आगे चेक करने की जरूरत नहीं थी। तो देखो डेफिनेशन से हमने आसानी से कर लिया। अदरवाइज अगर आप ऑप्शन को नहीं देखते, अब इसी में घूमते रहते तो किससे हम करें, कौन सा HCF होगा, इसको फैक्टर में ब्रेक करते रह जाते, थक जाते, डायरेक्टली आंसर तक पहुंच जा गए हम लोग ले। ये है स्मार्ट अप्रोच, और स्मार्ट अप्रोच करने के, सीखने के लिए ही आप वीडियो सॉल्यूशन देख रहे हो। अदरवाइज आपको हर टीचर बताते हैं, ऐसा नहीं कॉन्सेप्ट कोई टीचर नहीं बताता, हर टीचर बताता है, लेकिन आपको यहाँ पे सीखने को मिला है कम टाइम में किस तरह से आप लॉजिकल अप्रोच, स्मार्ट अप्रोच के साथ क्वेश्चन के आंसर तक पहुंच रहे हो। और ये चीज करोगे तो आप अदर स्टूडेंट्स के कंपेयर में लीड कर लोगे, और यही चीजें आपको सिलेक्शन दिलाती है। चलिए नेक्स्ट।
Three number are in the ratio इतना, आगे बढ़ते हैं, देयर LCM इज इतना, then HCF क्या होगा। तीन नंबर है, एक वेरिएबल ले लो two x, three x and five x, इसका क्या है LCM, LCM में क्या होगा, एक्स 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 है कॉमन, जो कॉमन है उसका मल्टीप्लाई पाँच दिया पंद्रह दूनी तीस, और वो किसके बराबर है नाइन्टी के, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई थ्री। HCF चाहिए, HCF इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है, यानी HCF इन तीनों में कुछ भी क्या कॉमन है एक्स, तो HCF क्या होगा एक्स, और एक्स किसके बराबर है तीन के, तो आंसर कौन सा हो जाएगा D is the right answer. CGL दो बारह दो हजार बाईस को पूछा गया है फोर्थ शिफ्ट में। चलिए नेक्स्ट, HCF बताना है हमें, HCF, HCF किसका, फ्रैक्शन का। तो देखो ध्यान से, HCF फ्रैक्शन का बताना है तो HCF न्यूमरेटर में जो निकालना है HCF, तो ऊपर वाले का क्या निकालते हैं HCF। इसमें बड़ा से बड़ा नंबर कौन सा कॉमन है, दो ही दिख रहा है ना, two into six, two into seven, two into eight, यानी HCF दो हो गया ऊपर का। नीचे का क्या लेते हैं LCM. देखो पंद्रह और सत्रह में कुछ भी कॉमन नहीं है तो पंद्रह और सत्रह मल्टीप्लाई होगा LCM में, और पांच ऑलरेडी पंद्रह से को काट देगा यानी पांच कट जाएगा, यानी LCM सिर्फ इतना होगा। अब देखो ध्यान से, बहुत सारे लोग इसको मल्टीप्लाई करना शुरू कर देंगे, नहीं यार देखो मेरे को दिख रहा है न्यूमरेटर में, न्यूमरेटर में दो आना चाहिए, यहां पे देखो चार है, यहां पे तीन है, यहां पे दो है, यहां पे एक है, खत्म हो गया, खत्म हो गया, यहां पे खत्म हो गया, एक ही ऑप्शन में दो है। आपके माइंड में आ रहा होगा सर ये कैसे सोचे, देखो ध्यान से, ये दो इवन नंबर है और बाकी दोनों ऑड नंबर हैं, तो कभी भी कट नहीं सकता ना, यानी न्यूमरेटर में दो हमेशा आएगा ही आएगा, इसीलिए न्यूमरेटर में दो था, आंसर कर लिए, पूरा हमें सोल्व करने की जरूरत नहीं थी, ठीक है। दूसरी बात, अगर मल्टीप्लाई करना भी हो जाए तो देखो ध्यान से, पंद्रह इंटू सत्रह मल्टीप्लाई भी करना हो जाए तो टू डिवाइडेड बाई पंद्रह सात एक सौ पांच, दस कैरी, पंद्रह और दस पच्चीस, आ गया हमारा आंसर। चलिए next, LCM of two number is इतना, ओके, द थ्री नंबर, हाँ, the number are in the ratio three is to eight, the sum of the number is. पहले मैं इसको कॉन्सेप्ट से कराऊंगा, फिर मैं आपको स्मार्ट अप्रोच बताऊंगा। देखो कॉन्सेप्ट क्या है कि अगर दो नंबर दिए गए हैं तो इसका थ्री एक्स और एट एक्स हो गया, हमारे पास LCM दिया गया, LCM कितना होगा, जो एक्स है कॉमन एक्स, तीन और आठ में कुछ भी कॉमन है तो मल्टीप्लाई, चौबीस x is equal to one twenty, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई पांच। हमें चाहिए sum of two number, sum चाहिए दोनों नंबर का, तो आठ और तीन इलेवन एक्स, इलेवन एक्स का मतलब इलेवन इंटू एक्स की वैल्यू पांच है यहां से, तो पांच यानी फिफ्टी फाइव, तो हमारा आंसर आ गया फिफ्टी फाइव। CGL तीन बारह दो हजार बाईस को थर्ड शिफ्ट में पूछा गया है। हम क्या एग्जाम में इतना करते, इस क्वेश्चन को देखते ही हम इतना नहीं करते, हम डायरेक्टली ओरली कर लेते। ओरली कैसे, देखो ध्यान से, जो हमें क्वेश्चन क्या पूछा गया है, Sum of the number, sum of number यानी इन दोनों का सम, यानी आठ और तीन ग्यारह यूनिट, यानी आंसर जो आना चाहिए ग्यारह का मल्टीपल आना चाहिए, यानी ग्यारह से डिवाइड होना चाहिए। अड़तालीस ग्यारह से डिवाइड नहीं होगा, पैंतालीस नहीं होगा, साठ नहीं होगा, एक ही ऑप्शन है। ग्यारह का टेबल में पचपन ही आता है। तो क्या हम इतना सोचते? नहीं सोचते। आपके माइंड में आ रहा हो सर दो चीजें आ जाती, अगर एक और कुछ दे देता ग्यारह का मल्टीपल, तब हम बेसिक अप्रोच अप्लाई कर लेते, कॉन्सेप्ट अप्रोच। और ये चीजें आपको बुक में नहीं मिलेगी कि इलेवन का मल्टीपल चेक कर लो आंसर आ जाएगा, इसलिए आप वीडियो सॉल्यूशन देख रहे हो, ठीक है। वीडियो सॉल्यूशन का बेनिफिट यही है। चलिए next, LCM of two number is इतना, HCF is nine, one of the number is इतना, देन अनदर नंबर। ये तो फॉर्मूला पे है, LCM into HCF is equal to product of first number into second number. देखो ध्यान से, अब आ जाओ, फोर वन जीरो फोर हो गया इंटू नाइन हो गया is equal to first number है वन सेवेंटी वन और सेकेंड नंबर एक्स है। अब बहुत सारे लोग इसको मल्टीप्लाई करना शुरू कर देते हैं। देखो पहली मैं आपको स्मार्ट अप्रोच बता रहा हूं, स्मार्ट अप्रोच जो आप भले ही क्वेश्चन आसान है लेकिन स्मार्ट अप्रोच आपने किया नहीं होगा, कैलकुलेशन से कैसे बचोगे ध्यान से देखो। पहला देखो, ऑप्शन का यूनिट डिजिट, ऑप्शन का यूनिट डिजिट सभी का अलग अलग है, हाँ जी, तो आंसर यूनिट डिजिट पे काम करें। देखो ध्यान से, चार इंटू नौ छत्तीस यानी यूनिट डिजिट सिक्स हो गया। यहाँ पे, यहाँ पे यूनिट डिजिट है वन, यहाँ पे एक्स, क्या एक्स का क्या होना चाहिए कि सिक्स इंटू वन क्या सिक्स आ जाए, यानी यूनिट डिजिट एक्स का सिक्स होना चाहिए, यानी जो निकालना है उसका यूनिट डिजिट सिक्स आना चाहिए। यूनिट डिजिट सिक्स एक ही का है, ऑप्शन नंबर डी। तो हमने यूनिट डिजिट पे काम किया, आसानी से हमारा काम हो गया। अब ये था हमारा स्मार्ट अप्रोच, इसलिए आप देखो स्मार्ट अप्रोच के लिए ही आप वीडियो सॉल्यूशन देख रहे हो, अदरवाइज बुक में भी सॉल्यूशन यही। अब इस क्वेश्चन का देखो ध्यान से, इस क्वेश्चन का चाहे मेरे से सॉल्यूशन पढ़ो, चाहे दुनिया का एक्स वाई जेड किसी टीचर से सॉल्यूशन पढ़ो, फॉर्मूला तो वही होगा ना, फॉर्मूला तो थोड़े चेंज हो जाएगा, टीचर टू टीचर वेरी करेगा नहीं, लेकिन स्मार्ट अप्रोच ये वेरी करेगा कि यूनिट डिजिट का कॉन्सेप्ट कितने टीचर ने सिखाया कि इस क्वेश्चन में कर सकते हो। क्या आप इस क्वेश्चन को करने से पहले यूनिट डिजिट देख पा रहे थे? वो चीजें हैं। एक मेरा छोटा सा इंफॉर्मेशन देना है, एक मेरा comprehensive, comprehensive math special course आ रहा है जिसमें हम बेसिक से एडवांस लेवल हर चीज करेंगे। इसकी कोर्स की इंफॉर्मेशन वीडियो आपको कल मिलेगी। अगर जिनको भी चाहते हैं ना कि एक बार आप कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से पढ़ लो, यानी कॉन्सेप्ट, लॉजिकल और स्मार्ट अप्रोच पढ़ लो, ताकि आप हर एग्जाम को बीट कर सको, मैथ में फुल में फुल स्कोर कर सको, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। ये कोई मैंडेटरी नहीं है कि आपको ज्वाइन करना ही है, आपके ऊपर डिपेंड है। अगर आपने हर जगह से परेशान हो चुके हो तो आप डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हो। इसको करने के बाद आपको जिस तरह से मैं आपको सिखा रहा हूं यहाँ पे स्मार्ट अप्रोच, आप खुद करना सीख जाओगे। जैसे देखो अब यहां तक हो गया, माइंड में सर कैलकुलेशन भी करना पड़ जाता, जैसे दो नंबर दो ऑप्शन में अगर दो डिजिट सेम आ जाते यूनिट डिजिट, तब क्या करते? देखो ध्यान से, टेबल की नॉलेज उन्नीस नवा एक सौ इकहत्तर होता है, उन्नीस का टेबल उन्नीस दूनी अड़तीस यानी ट्वेंटी वन बचा, उन्नीस से कहीं उन्नीस।
यानी कितना हो गया, देखो ध्यान से रुको, उन्नीस दूनी अड़तीस, इक्कीस बचा, उन्नीस इकाई उन्नीस, ये मैं क्या करना हूँ, उन्नीस नवा एक सौ इकहत्तर, ठीक है, उन्नीस छक्के एक सौ चौदह, फोर वन, यहाँ पे मिस्टेक लिखा हूँ ना, four one zero, four one zero four होगा ना, यूनिट डिजिट में कोई दिक्कत नहीं था। उन्नीस दूनी अड़तीस, तीस बचा, उन्नीस इकाई उन्नीस, उन्नीस छक्के एक सौ चौदह, तो टू वन सिक्स आ जाएगा आसानी से, क्योंकि यूनिट डिजिट चार था इसलिए मिस्टेक भी लिखा तो भी हमारा आंसर आ गया था स्मार्ट अप्रोच से। समझ गए बात को। चलिए नेक्स्ट, अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया हमारे पास, choose the correct statement from the following. अब ये क्वेश्चन वो पर्सन करेंगे जिनके डेफिनेशन क्लियर है। LCM क्या होता है आप जानते हो, least common multiple, least common multiple, यही फुल फॉर्म होता है मल्टीपल। HCF क्या होता है, HCF होता है highest common factor, highest common factor, या इसी को हम बोलते हैं डिवाइ-, डिवाइजर। और दूसरी बात, HCF की डेफिनेशन ये भी कहता है, HCF क्या होता है, वह बड़ा से बड़ा नंबर जो दिए गए सभी नंबर को डिवाइड करे वो HCF कहलाता है। इतना तो आप जानते हो। अब इसी पे देखो क्वेश्चन पूछ दिया गया, HCF is the least common multiple, नहीं वो तो HCF नहीं होता बल्कि LCM is the least common multiple. Correct statement पहला गलत हो गया। HCF of two or more number is the highest number which perfectly divides all the given number. अभी तो यही बोला था HCF का डेफिनेशन कि HCF वो बड़ा से बड़ा नंबर होता है जो दिए गए जो भी गिवन नंबर हो उसको डिवाइड करता है, तो यही सही है। तो हम आगे टिक करने की जो आगे चेक करने की जरूरत नहीं है, हमारा आंसर हो गया। HCF is called the least common divisor, नहीं, हाईएस्ट कॉमन डिवाइजर गलत है, फिर भी क्योंकि वीडियो सॉल्यूशन में इसलिए हर चीज करा रहा हूं। In prime factorization method HCF is the multiple of the given number are listed, नहीं मल्टीपल नहीं बल्कि कॉमन मल्ट, क्या प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से जो भी करोगे उसमें जो कॉमन आएगा उसका हम कहते हैं HCF होता है, तो ये भी गलत हो जाएगा। आंसर कौन सा हो गया ये देखो, डेफिनेशन भी जरूरी है, यानी कॉन्सेप्चुअल नॉलेज भी जरूरी है। अगर कॉन्सेप्चुअल नॉलेज नहीं है तो आप हो सकता है अगर आपने डेफिनेशन नहीं पढ़ा सिर्फ LCM HCF कर लिए हैं तो हो सकता है आपका ये क्वेश्चन स्टेटमेंट भी गल में भी गलत कर दोगे। ये क्वेश्चन देखो सिक्स बारह दो हजार बाईस को पूछा गया सेकेंड शिफ्ट में। The least common multiple of A and B, A और बी का लीस्ट कॉमन मल्टीपल 42, 5 ए और एंड 11 बी का बताना है LCM, LCM ऑफ इतना। ए और बी दो नंबर हैं, बताओ इसका LCM कितना होगा, कुछ भी कॉमन नहीं तो ए बी, और LCM क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या दिया गया 42, इन दोनों का LCM क्या होगा तो फाइव इंटू इलेवन यानी 55, और ए और बी में कुछ भी कॉमन नहीं तो पचपन ए बी यानी fifty five into A B, A B कितना है 42, अब देखो ध्यान से मल्टीप्लाई करना है, क्या हम इतना मल्टीप्लाई करेंगे? ऑप्शन पे हमेशा ध्यान देखो, देखो ध्यान से, पहली बात पांच इंटू टू यूनिट डिजिट जीरो होना चाहिए, यहाँ पे यूनिट डिजिट दो है, गलत हो गया। अब खुद सोचो अगर ये पचास और चालीस होता तो दो हजार आता, क्या कभी दो सौ आ जाएगा? नहीं। अब देखो पचास साठ और पचास भी होता तो तीन हजार आता, कभी भी छियालीस उतना चला जाएगा, चार हजार से ज्यादा नहीं। तो एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए। क्या हमने कोई मल्टीप्लाई किया? नहीं। क्या हमने कुछ भी किया? नहीं। हमने स्मार्ट अप्रोच के साथ आंसर फिक्स कर लिया कि ये होगा, ठीक है, तो हमने इस तरह से कर लिया। अगर आपके माइंड में ये भी चला कि मल्टीप्लाई ही करना है तो पचपन इंटू टू कितना होता है? एक सौ दस, एक सौ दस में इक्कीस का मल्टीप्लाई कर लो। अब देखो ध्यान से ग्यारह इंटू इक्कीस, दस को रहने दो ऐसे ही, इक्कीस का मल्टीप्लाई ग्यारह में करोगे तो टू थर्टी वन आ जाएगा और एक जीरो। देखो मल्टीप्लाई भी आसान है, लेकिन हमें मल्टीप्लाई ये सब नहीं करना है। अगर आप स्मार्ट अप्रोच कर रहे हो तो आप आसानी से क्वेश्चन तक पहुंच जाओगे। सीपीओ नौ ग्यारह दो हजार बाईस को पूछा गया क्वेश्चन। चलिए move to the next. Next में देखो ध्यान से क्या दिया गया हमारे पास क्वेश्चन में, the sum of two number is इतना, okay, HCF is sixty eight, the number of pair, the number of pair of sorry the number of pair of number satisfying the above condition. ध्यान से देखो, अगर HCF 68 है तो नंबर हम क्या मानेंगे, 68A 68B, इनका सम दिया गया है तो 68 कॉमन कर लूं तो सम इन दोनों को ऐड करूंगा, 68 कॉमन कर लिया और वो किसके बराबर है क्वेश्चन में, 1224 के बराबर है। अब माइंड में आ रहा होगा सर कैंसिल तो होना चाहिए, 17 से चार टाइम्स में 17 से 17 साते एक सौ उन्नीस, सत्रह दूनी चौंतीस, दो से चार से अठारह, यानी ए प्लस बी कितना हो गया अठारह। अब एक कंडीशन होता है कि ए और बी जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, को प्राइम नंबर होना चाहिए। को प्राइम नंबर, को प्राइम का मतलब HCF उनका होना चाहिए, वन बता चुका हूं, यानी को प्राइम का मतलब उनमें कोई भी चीज कॉमन नहीं होनी चाहिए, कॉमन नहीं होना चाहिए, कॉमन होगा वो वैलिड नहीं होगा। तो ध्यान से देखो क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है। वन प्लस वन प्लस सत्रह हो सकता है, अठारह, कुछ भी कॉमन नहीं है। दो प्लस सोलह हो सकता है, नहीं हो सकता क्योंकि दो कॉमन आ गया। तीन प्लस पंद्रह हो सकता है, नहीं क्योंकि तीन दोनों में कॉमन है। चार प्लस चौदह हो सकता है, नहीं क्योंकि दो कॉमन है। पांच प्लस तेरह हो सकता है, हाँ जी क्योंकि इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है, यानी एक ये वैलिड है एक ये। आगे बढ़ो, छह प्लस बारह ले सकते हैं, नहीं जी क्योंकि छह कॉमन हो जाएगा। सात प्लस ग्यारह ले सकते हैं, हाँ जी अट्ठारह होगा और कुछ भी कॉमन नहीं है। क्या आठ प्लस दस ले सकते नहीं क्योंकि दो कॉमन आ जाएगा। नौ प्लस नौ ले सकते हैं, नहीं क्योंकि दोनों में क्या आ जाएगा, नाइन कॉमन आ जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, नौ के बाद दस, दस प्लस आठ नहीं ले सकते क्योंकि दो कॉमन आ गया इसमें। अब ग्यारह प्लस सात वही रिपीट हो जाएगा ना, ग्यारह प्लस सात ये वाला रिपीट हो जाएगा, यानी तीन पॉसिबिलिटी कौन कौन सी आई, ये, ये और ये, यही पॉसिबिलिटी है। चाहे सात प्लस ग्यारह लिखो, ये ग्यारह प्लस सात सेम मतलब है, पांच प्लस अठारह या तेरह प्लस पांच, यानी तीन पॉसिबिलिटी पॉसिबल है। वो है option number A is the right answer. CPO the नौ ग्यारह दो हजार बाईस को पूछा गया था क्वेश्चन। आई होप ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए next, the side of a rectangle, the side of a triangular field, इतना मीटर, इतना मीटर एंड इतना metre. Find the greatest length of the tape that would be able to exactly measure each of them without any fraction. यानी एक त्रिभुजाकार मैदान की भुजाएं इतना इतना मीटर है, उस टेप की अधिकतम लंबाई यानी ग्रेटेस्ट लेंथ पूछा गया है, यानी हमें क्या बताना है, HCF ऑफ द टेप। देखो उस टेप की अधिकतम लंबाई ज्ञात करें जो इनमें से प्रत्येक को बिना कोई टुकड़ा किए सटीकता से मापे। यानी ग्रेटेस्ट लेंथ कौन सा होता है जो इन तीनों को बिना कोई फ्रैक्शन के सटीकता से मापे, यानी इन दोनों को डिवाइड कर दे, वो होता है HCF। यानी 62, 186 और 279 का हमें बताना है HCF। अब देखो मैंने कई बार बोला था ना, बोला था आपको कि 1 टू 30 तक आपको टेबल आना चाहिए, और इसके अलावा और कौन कौन से टेबल, 31, 36, 39, 45, 45 के बाद 73, इसका टेबल आपको पता होना चाहिए फिंगर टिप्स पे। जैसे देखो मेरे को दिख रहा है इसका HCF 31 होगा, अगर आपको नहीं पता होता तब आसानी से नहीं कर पाओगे। कैसे, 31 इंटू टू होता है, 31 इंटू सिक्स होता है 186, 31 इंटू नाइन होता है, तीनों में कॉमन क्या है 31, यानी HCF कितना होगा 31। देखो लेकिन क्या ये लिखने की जरूरत थी मेरे को, नहीं, 31 से सभी डिवाइड हो रहे थे, आंसर 31 आएगा, आसानी से कर लोगे। सीपीओ 10 ग्यारह 2022 को पूछा गया है, तो मैं यूं ही ये चीजें नहीं लिख देता हूं, मैंने एनालिसिस किया हुआ है कि कौन सी चीजें कितनी बार रिपीट की हुई है, तो ये इतनी बार ये डाटा रिपीट किया हो इसका टेबल कि आप आसानी से कर लोगे, लेकिन ये तभी हो पाएगा जब आपको वो फिंगर टिप्स पे होगा। चलिए next, what is the greatest number of 6 digit, 6 digit का बड़ा से बड़ा नंबर चाहिए, okay, which when divided by इतना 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 लिप्स रिमाइंडर 15। अब देखो ध्यान से, बहुत सारे लोग इसको क्या करेंगे, बेसिक से करेंगे, बेसिक से बनाएंगे। बुक्स में भी मेरे को लगता है कि आई थिंक, मेरे को नहीं पता, बुक्स मेरे पास है नहीं, बुक्स में भी सॉल्यूशन आई थिंक बेसिक से ही दिया गया होगा, लेकिन हम इसको करेंगे स्मार्ट अप्रोच के साथ, क्योंकि वीडियो सॉल्यूशन क्यों देखने आए हो, बुक में तो हर चीज का सॉल्यूशन मिलेगा, वीडियो सॉल्यूशन इसलिए देखने आए हो क्योंकि यहाँ पे आपको एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच मिलेगा, जिससे आप एग्जाम में कम टाइम में मैक्सिमम आउटपुट ले सको, यानी अदर स्टूडेंट्स के कंपेयर में आप बीट कर सको, ताकि जो कैलकुलेटिव रियल में एक क्वेश्चन हो उस पर आप टाइम बर्बाद ना, मतलब उस पर टाइम थोड़ा सा वेस्ट कर लो, इसमें टाइम वेस्ट मत करो। इसमें सारे लोग अपना टाइम वेस्ट कर देते हैं ऐसे क्वेश्चन में, लेकिन हम नहीं करेंगे। जैसे देखो ध्यान से, मैंने क्या बताया कि रिमाइंडर जो होता है वो एक्स्ट्रा टर्म होता है, एक्स्ट्रा टर्म होता है। बड़ा से बड़ा नंबर चाहिए जो इसको जो इससे इससे डिवाइड हो, यानी इसका से डिवाइड होना चाहिए। और क्या पंद्रह रिमाइंडर दे रहा है। अगर मैं इसमें से जो नंबर है एक्स्ट्रा टर्म ऐड होके ये बना होगा, तो इसको अगर हम माइनस कर दें, इसको हम माइनस कर दें इन सभी में से, तो हमारा जो भी आएगा वो इनसे डिवाइड होना चाहिए। यही मतलब है ना भाई, रिमाइंडर एक्स्ट्रा टर्म को अगर माइनस कर दें तो ये जो है इससे डिवाइड होना चाहिए वो सारे नंबर। दूसरी बात, हमें पूछा गया है ग्रेटेस्ट नंबर। ग्रेटेस्ट नंबर सबसे पहले देखो चारों ऑप्शन में सबसे बड़ा कौन सा नंबर है, ये है, तो इसको चेक कर लो। इसमें से पंद्रह माइनस करने जा रहा हूं, पंद्रह माइनस करोगे, ध्यान से देखो, ग्यारह में से पांच जाएगा छः, सात में से एक जाएगा छः, ये हट जाएगा, ये दोनों हट जाएंगे, यही रहेगा नंबर, ये नंबर हो गया हमारा। अब देखो ध्यान से क्या होना चाहिए, बहत्तर का मतलब क्या है, नाइन और आठ से डिवाइड होना चाहिए। नाइन से देखो डिवाइड हो रहा है क्या, नौ से तो ये पूरा डिवाइड हो गया, छः छः बारह, नौ से डिवाइड नहीं हो रहा है, पहला ऑप्शन हमारा गलत हो गया। दूसरा चेक कर ले या आगे बढ़े, अब इन तीनों में बड़ा ये है, पंद्रह माइनस कर दो, यानी कितना हो गया आठ पांच तेरह, ये बच्चा पांच में से एक जाएगा चार अड़तालीस, यानी ये दोनों खत्म हो जाएंगे यहां तक। क्या ये नाइन से डिवाइड होगा? नहीं, देखो ये तो नाइन से डिवाइड हो रहा है, आठ चार बारह नाइन से डिवाइड नहीं हो रहा है, हटा दो काम, यानी दो ऑप्शन हमारा एलिमिनेट हो चुका, पहला और ये। अब इन दोनों में बड़ा कौन है, ये है, इसमें पंद्रह माइनस करो, पंद्रह माइनस करोगे, पंद्रह माइनस कर लिया तो ध्यान से देखोगे, या तो या तो इसको चेक कर लो ना, लास्ट वाले को चेक कर लो, अगर नहीं आएगा तो आंसर वही हो। पंद्रह माइनस, क्योंकि यहाँ पे माइनस करना आसान है, nine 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 double zero आ गया, माइनस पंद्रह करते ही यहाँ पे ये आ जाएगा। अब देखो ध्यान से, नाइन से डिवाइड हो रहा है, हाँ जी नाइन से तो डिवाइड हो रहा है क्योंकि सभी नाइन है, लेकिन क्या आठ से डिवाइड हो रहा है? आठ के लिए लास्ट का तीन डिजिट, आठ इकाई आठ दस हो गया, आठ इकाई आठ नहीं, बीस आएगा नहीं आएगा, आठ से डिवाइड नहीं होगा। तीन ऑप्शन ऑलरेडी एलिमिनेट हो गए, तो हमारा आंसर यही हो जाएगा। आंसर हमने स्मार्ट अप्रोच से हमारा ऑप्शन एलिमिनेट कर दिया और हमारा आंसर तक पहुंच गए। अब इसको आप खुद सोचो ना, देखना बेसिक से करके कितना टाइम लगाओगे। देखो ध्यान से, बेसिक में भी हम फास्ट करेंगे, लेकिन आप इस क्वेश्चन को बेसिक से करके देखो कितना टाइम लगाओगे। पहले हम क्या लगाते हैं, 90% लोग पहले इसका LCM निकालेंगे, 16, 24, 72 और चौरासी का हमें LCM निकालना है। बहुत सारे लोगों को तो इसी में प्रॉब्लम आ जाएगी LCM निकालने में ही कि क्या हो रहा है। देखो LCM हम फास्ट कैसे निकालेंगे, सबसे बड़ा नंबर पकड़ो 84, इसको हटा दो। अब बहत्तर में देखो ध्यान से, बारह इंटू सिक्स, बारह इंटू सात, बारह तो कॉमन हो गया, छह बचा, छह यहां पे रख लो। चौबीस का मतलब क्या है, सिक्स इंटू फोर, तो चार, देखो ध्यान से, छह चौदह छह के चौरासी इसमें आ गया, चार, ध्यान ध्यान से समझना बात को मैं क्या बोल रहा हूँ, सॉरी, छह जो है वो इसमें आ गया, छह से डिवाइड हो जाएगा और चार से ये इसका खत्म हो गया काम। अब सोलह बचा, सोलह का मतलब क्या होता है, चार, देखो ध्यान से, सोलह का मतलब चार इंटू चार, देखो चार तो इसमें ऑलरेडी आ गया, इस चार को लिख लो दो इंटू दो, एक इस दो को दो इंटू तीन इसमें दो आ गया, अब बचा सिर्फ दो, यानी कि दो मल्टीप्लाई हो जाएगा LCM. यानी LCM हम फास्ट कैसे निकालते हैं वो चीजें सिखा दिया। देखो 84 इंटू कितना होगा बारह, LCM कितना हो गया बारह चौ अड़तालीस, कैरी हो गया चार, छियानवे और चार सौ, हमारा LCM आ गया इतना। अब देखो ध्यान से, फिर भी आ गया। अब क्या करोगे, वन डबल जीरो एट का भाग करोगे किसमें, सिक्स डिजिट का नंबर, बड़ा से बड़ा, एक दो तीन चार पांच और छह, भाग करते जाओ, नाइन टाइम्स में जाएगा तो आठ नवा बहत्तर, नौ दहा में नौ सौ, सॉरी नाइन इंटू टेन नब्बे, ये कितना हो गया सेवन, सॉरी क्या कर रहा हूं, सेवन टू नाइन, यहां पे कैंसिल, एक नाइन और आ गया, फिर नाइन टाइम्स में जाएगा यानी नाइन्टी सेवेंटी टू, फिर क्या हो गया सेवन जीरो टू, यहां पे एक और नाइन आ जाएगा। अब कितनी बार में जाएगा, दो टाइम्स में, आठ दूनी सोलह, दस दूनी बीस, यानी ये कितना हो गया कैंसिल, सिक्सटी थ्री आ गया। यानी जो नंबर जो होना चाहिए, देखो ध्यान से, ये इतना में से एक्स्ट्रा टर्म हटा दोगे, यानी एक दो तीन चार पाँच छः में से सिक्सटी थ्री हटाओगे तो कितना आएगा, यहाँ पे देखो ध्यान से सिक्स, और यहाँ पे कितना आ गया थ्री, बाकी सारा नाइन नाइन रहेगा। अब क्योंकि रिमाइंडर पंद्रह आना चाहिए, यानी पंद्रह ऐड करना पड़ेगा हमें, तो ऐड करोगे तो one five nine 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 आ जाएगा, क्योंकि रिमाइंडर एक्स्ट्रा टर्म होता है। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हम एग्जाम में इतना करेंगे यार? अगर ये कर रहे हो देन आप कभी भी सिलेक्शन नहीं ले पाओगे। अगेन बोलूंगा, इसीलिए आप मेरी वीडियो सॉल्यूशन देख रहे हो, क्योंकि स्मार्ट अप्रोच करना है हमें, एग्जाम में लॉजिकल अप्रोच काम आता है, ये सारी चीजें तो हाँ, अगर आप बिगिनर्स हो, कॉन्सेप्ट सीखना है तब जरूरी है। इसीलिए मेरा एक कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स आने वाला है, बार बार बोल रहा हूँ कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स, इस पर इसकी इंफॉर्मेशन वीडियो कल आएगी, कॉम्प्रिहेंसिव मैथ कोर्स, जिसमें हम पूरा का पूरा कैलकुलेशन, अर्थमेटिक, एडवांस, चार सेक्शन में मैं आपको पूरा का पूरा कोर्स डिवाइड करके सिखाऊंगा, जिसमें आपको स्मार्ट अप्रोच, कॉन्सेप्ट, लॉजिकल अप्रोच, कैसे option elimination method five to six technique के साथ आपको मैं पढ़ाऊंगा ताकि आप एग्जाम में कम टाइम में मैक्सिमम आउटपुट ले सको। चलिए नेक्स्ट, LCM बताना है, इतना इतना एंड इतना का LCM बताना है। ध्यान से देखोगे, देखो ध्यान से, पहले देखो इसका हम ब्रेक कर सकते हैं, क्या कॉमन है, ए बी कॉमन कर लिया, ए बी कॉमन कर लिया तो क्या हो गया, A square minus B square, और A square minus B square क्या होता है, A plus B A minus B. मैंने डायरेक्टली अब लिख दिया और यही चीजें आपको लिखने भी आनी चाहिए। अब आगे बढ़ो, इसमें से क्या कॉमन है, A square B square, A square B square common कर लिया तो क्या बचेगा यहाँ पे ए, और वहां पे क्या बचेगा बी, ए माइनस बी हो गया। तीसरे वाले केस में क्या है, A B into A minus B. अब इन तीनों का देखो हमें निकालना जो है, इन तीनों का क्या निकालना है, देखो क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग LCM निकालना है। LCM का कॉन्सेप्ट क्या कहता है उस पर फोकस करोगे कोई दिक्कत नहीं आएगी। पहले जो कॉमन है इन तीनों में जो कॉमन है, और वो भी कॉमन में हाईएस्ट, हाईएस्ट कौन सा है ये, यानी A square B square LCM में होगा, इन तीनों का काम हो गया खत्म। अब इन तीनों में कॉमन क्या है ये, और हाईएस्ट, तो हाईएस्ट पावर अगर दो होता तो दो वाला लेते, लेकिन सब पे पावर सेम है यानी इसीलिए ए माइनस बी होगा। अब इन तीनों का काम हो गया खत्म। अब जो एक्स्ट्रा बच गया वो भी LCM में होता है मल्टीप्लाई, तो LCM कितना आ गया, A square B square, A plus B A minus B, A square minus B square. देखो ध्यान से किसमें LCM इतना आ रहा है, ये यहाँ पे प्लस है, नहीं हो सकता, A square B square A square minus, option B correct answer. CPO ग्यारह ग्यारह दो हजार बाईस को आफ्टरनून शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए अब नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 87। चलो दो तीन क्वेश्चन और करा देता हूं, 90 तक कंप्लीट करा देता हूं आज के सेशन में, जो बच जाएगा वो नेक्स्ट क्लास में दो, एक या दो क्लास में फिनिश हो जाएगा। LCM and LCM and ratio of three number are, LCM इतना दिया गया है, नंबर का रेशियो इतना दिया गया respectively. Sum of the greatest and least number each. देखो ध्यान से, पहले मैं इसका स्मार्ट अप्रोच बता दूं। देखो ध्यान से, स्मार्ट अप्रोच, स्मार्ट अप्रोच में क्या है, बिना पेन एंड पेपर के सोल्व कर सकते थे क्वेश्चन को। देखो ध्यान से, हमें ग्रेटेस्ट और लीस्ट, ग्रेटेस्ट इसमें क्या है, ग्रेटेस्ट है 11, लीस्ट है कितना 3, इन दोनों का सम कहा गया है 11 और 3 14, यानी आंसर जो होगा 14 का मल्टीपल होना चाहिए, यानी 14 से डिवाइड होना चाहिए। 14 के टेबल में ना तो 60 आता है, ना 64 आता है, ना 108 आता है, एक ही ऑप्शन था। मैंने देखा था 84 ही एक ऐसा था, इसलिए मैंने डायरेक्टली स्मार्ट अप्रोच लगा दिया। सीपीओ ग्यारह ग्यारह दो हजार बाईस को। अगर इसको कॉन्सेप्चुअल अप्रोच से करना है वो भी बता देता हूं। देखो पहले नंबर मानोगे थ्री एक्स, सेवन एक्स और इलेवन एक्स। LCM इसका क्या होगा, जो कॉमन है एक्स, बाकी जो कॉमन नहीं है थ्री सेवन इलेवन दो सौ इकतीस होता है। आपके माइंड में आ रहा हो सर कैसे आपने फास्ट कर दिया। देखो मैंने नंबर सिस्टम कंप्लीट करा चुका हूं, मैंने वहां पे दो चीजें, दो, दो चीजों पे बहुत ज्यादा क्वेश्चन कराया हुआ है जो इस बुक में दिया गया था। देखो ध्यान से, तीन सात और ग्यारह, ये होता है 231। इस पे क्वेश्चन दो तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन मैंने कराया हूं, जाकर के देख लेना। क्योंकि फिर ए बी इस तरह से दिया गया था number one two three four A B को इतना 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 से डिवाइड होता है, तो बताओ ए बी के जगह पे क्या होगा, ये वाला क्वेश्चन। दूसरा मैंने बताया था सात ग्यारह तेरह का मल्टीप्लाई कितना होता है, वन जीरो जीरो एक होता है, ये भी मैंने बताया हूं आपको। और इस पे बड़ी बहुत ज्यादा क्वेश्चन कराया हुआ है नंबर सिस्टम में, 277 क्वेश्चन कराया था ना, जाकर के देख लेना। और इत, क्योंकि मैं आपको कोई भी चीज बताता हूं ना तो एनालिसिस करके बताता हूं, ये चीजें बार बार रिपीट की हुई है, इसीलिए मैंने इस पे जोर दिया हूं। अदरवाइज मैं चाहता तो यहाँ पे लिख देता हाँ जी होता है, काम खत्म। ये चीजें एनालिसिस करने के लिए आप वीडियो सोल्यूशन देख रहे हो, और वीडियो पसंद आने के बाद अगर आप शेयर भी नहीं करते हो ना तो थोड़ा सा अजीब फील होता है कि आप रील्स वगैरह जरूर शेयर कर देते हो, लेकिन जो अच्छे कॉन्टेंट होते हैं उसकी कदर नहीं है आप लोगों को। अब देखो ध्यान से, 231x LCM और LCM है कितना 1386। फिर मैं बोलता हूं कि टेबल की नॉलेज होना चाहिए वन टू थर्टी तक। देखो ध्यान से, तेईस छाके होता है एक सौ अड़तीस, यानी ये दिख रहा है कि सिक्स टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा, यानी एक्स की वैल्यू सिक्स आ गई। अब हमें बोला गया था लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट का सम, यानी ग्यारह और तीन चौदह एक्स, एक्स कितना है सिक्स, यानी फोर्टीन इंटू सिक्स यानी कितना हो गया एट्टी फोर। लेकिन हम ये सारी चीजें अवॉइड करेंगे, हम कॉन्सेप्ट स्मार्ट अप्रोच के साथ हम आसानी से क्वेश्चन को कर लेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट देखो क्या है हमारे पास क्वेश्चन जो भी दिया गया है, sum of two number is इतना, HCF and LCM is इतना एंड इतना, sum of reciprocal of the two number. सबसे पहले क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले निकालना क्या है वो पता होना चाहिए। जैसे देखो दो नंबर मान लो एक्स और वाई, इनका सम दिया गया है एक्स प्लस वाई का सम दिया गया 126, हाँ जी कोई दिक्कत नहीं है। जो मैं निकालना है reciprocal of x one by x, reciprocal of y one by y, इनका सम निकालना है। अब देखो ध्यान से LCM कितना होगा x y, y plus x यानी एक्स प्लस वाई, यानी हमारे पास एक्स प्लस वाई तो क्वेश्चन में है 126, एक्स वाई यानी प्रोडक्ट ऑफ दो नंबर नहीं पता, एक्स वाई निकल जाएगा तो हमारा काम हो जाएगा। अब एक्स वाई के लिए फॉर्मूला जानते हो, LCM into HCF is equal to product of first number into second number. Product LCM कितना है 180 दिया गया है, HCF है सात, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर है, नंबर क्या था एक्स वाई, यानी कितना हो गया एक सौ अस्सी इंटू सात। अब देखो ध्यान से, अठारह सात एक सौ छब्बीस होता है, अठारह से दस टाइम्स में यानी वन बाई टेन आ गया। देखो कौन सा आंसर है, option number B is the right answer. Higher secondary का मतलब क्या है, CHSL एक आठ दो हजार बाईस को शिफ्ट थ्री के पेपर में ये क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए मूव टू द नेक्स्ट.
नेक्स्ट में देखो ध्यान से, P इतना है, Q इतना है और R इतना है, हमें बताना है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यानी HCF, यानी P जो है हमारे पास है 2 पे पावर 8 इंटू थ्री पे पावर 5, Q जो है हमारे पास कितना है 2 का क्यूब इंटू 3 पे पावर 4, R जो है हमारे पास है 3 पे पावर 5 इंटू 2 पे पावर 7। अब देखो ध्यान से हम करते क्या हैं, सबसे पहले HCF निकालना है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो जो कॉमन होगा, कॉमन देखो 2 पे पावर 8, 2 पे पावर 3 और 2 पे पावर 7, कॉमन तो दो बेस 2 है, और उस पे जो लोएस्ट पावर होगा यानी 2 का क्यूब, खत्म कर लो 2 पे पावर वाले को। अब 3 पे पावर आओ, 3 पे पावर 5, 3 पे पावर 4, 3 पे पावर 4, 3 बेस कॉमन है, इस पे लोएस्ट चाहिए, लोएस्ट 3 पे पावर 4, यानी कॉमन का मतलब यही है। तो ये हमारा आ जाएगा HCF, 2 का क्यूब 3 पे power 4, option number A. MTS 6/7/2022 को आफ्टरनून शिफ्ट में पूछा गया ये क्वेश्चन है। मूव टू द नेक्स्ट, 90 पे आ जाओ। आज यहीं तक क्वेश्चन को करेंगे क्योंकि नेक्स्ट क्वेश्चन हम मूव करेंगे 90 के बाद, क्योंकि टाइम भी नहीं है, थोड़ा सा ऑफिस के बाद टाइम नहीं मिल पाता है। चलिए देखते हैं ध्यान से। The traffic light at three different road crossing changes after every 48 second, 72 second and 108 second respectively. If they all changes simultaneously at 8:20 AM, एक साथ चेंज हो रहा है उस टाइम पे, कौन से टाइम था 8:20 AM, then at what will they next change again simultaneously। तो अब अगेन एट पहली बार 8:20 AM पे चेंज हुआ तो नेक्स्ट अब कौन से टाइम पे चेंज होगा ये कहा गया है। हिंदी में देखो लिखा हुआ है तीन अलग अलग रोड क्रॉसिंग पर ट्रैफिक लाइट क्रमशः प्रत्येक 48 सेकंड, 72 सेकंड एंड 108 सेकंड के बाद बदल जाती हैं। यदि वे सभी प्रातः 8:20 बजे के साथ बजे एक साथ बदलते हैं तो फिर वो एक साथ कितने समय पर बदलेंगे। ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, इनका LCM लेते हैं, स्टार मार्क कर लो, पहली बार अगर देखे होंगे क्वेश्चन तो हो सकता है आपको दिक्कत आए। LCM ले लो 48, 72 और 108 का LCM ले लो। ध्यान से देखोगे LCM लोगे तो कैसे LCM ले सकते हो, हम्म, आसान है। देखो कैसे, 12 इंटू चार, बारह इंटू छः, बारह इंटू नौ, पहले 12 12 12 तो LCM में 12 होगा। 4 6 और 9 का LCM कितना होगा, अट्ठा, 9 का टेबल 18 नहीं, 9 27 नहीं, 9 चौके 36, खत्म हो गया। LCM कितना आ गया, बारह छह के बहत्तर, छत्तीस और सात तिरालीस, इतना सेकेंड आ गया। सेकेंड को हम किस में चेंज करेंगे, देखो ध्यान से, पहला बार वो 8:20 AM पे बज रहा था, अब इससे कितना देर बाद बजेगा, तो पहले इसको सेकंड को हम मिनट में कर लें, साठ से डिवाइड कर लें, तो सात छह के बयालीस, सात मिनट आ गया, प्लस कितना हुआ सात छह के बयालीस, चार सौ बीस, यानी बारह, बारह क्या बचा सेकंड, बारह बाई सिक्सटी हो गया बचा हुआ। अब सेकंड सॉरी मिनट बचा ना बारह बाई सिक्सटी, अब इसको सेकंड में बदलना है तो साठ से मल्टीप्लाई कर दोगे तो बारह सेकंड, यानी सात मिनट बारह सेकंड आ गया। आठ बीस पर था, अब नेक्स्ट सात मिनट बाद यानी आठ सत्ताईस पे बजेगा और बारह सेकंड लगेगा, यानी आठ सत्ताईस ए एम, आठ सत्ताईस बारह second, option number A. M T S सात सात दो हजार बाईस को पूछा गया है। तो वीडियो सेशन पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दिया करो, शेयर कर दो ऑनेस्टी से, ताकि मैं इस बुक को जितना जल्दी से जल्दी स्मार्ट अप्रोच और लॉजिकल अप्रोच के साथ करा सकूं। और कमेंट्स करके बताओ कि आज के सेशन में आपको क्या सीखने को मिला, क्योंकि हर एक वीडियो में आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा, चाहे आप किसी भी टीचर से पढ़े हो। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। हमारा जो क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, टोटल क्वेश्चन है 125, 90 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, अभी भी 35 क्वेश्चंस बचे हुए हैं। या तो मैं इसको एक क्लास में फिनिश कर दूंगा कल के क्लास में, या एक क्लास और एक्स्ट्रा लग करके फिनिश हो जाएगा, दो क्लासेस में फिनिश हो जाएगा। चलिए देखते हैं, कल अगर टाइम मिल पाता है तो मैं एक ही क्लास में फिनिश कर दूंगा। थैंक यू, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.